अगर इसने माँ का दूध पिया है Pradeep Singh और giriraj singh, तुमने अगर माँ का दूध पिया है तो बताओ तुम्हारे खानदान में, तुम्हारे नस्ल में, तुम्हारे पार्टी में एक व्यक्ति हो जिसने आजादी की लड़ाई में यहाँ एक कुर्बानी दी हो। तो ये लोग गंद फैलाने वाले हैं, न हिंदू बनेगा न मुसलमान बनेगा, जो इंसान की औलाद है वो इंसान बनेगा। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में हम भाई भाई। ये लोग नफरत फैलाते हैं, नफरती चिंटू हैं, इनको भारत से कोई मोहब्बत नहीं है, क्योंकि ये तो पाकिस्तान से आए हुए लोग हैं ना। तुम स्वाभिमान की बात करते हो giriraj singh, आप Pradeep Singh.
RJD के एमएलसी हमारे साथ Qari Sohaib हैं। सांसद प्रदीप सिंह के बयान के बाद जो बिहार में राजनीति गर्म हुई है, rjd इसको लेकर कैसे देखती है? Qari Sohaib जी, जिस तरह से प्रदीप सिंह ने साफ तौर पर कहा है araria में रहना है तो हिंदू बन के रहना पड़ेगा, इसको किस तरह से देखते हैं?
देखिए, ये नफरती चिंटू हैं, इनको नफरत आती है, काम तो कुछ कर नहीं सकते हैं। ये सिर्फ ऐसी ही बात कर सकते हैं जिससे उनके मुंह से गंद निकलता हो, मल आता हो। सवाल ये है कि वो किसके कह रहे हैं, किसका स्वाभिमान जगा रहे हैं? हिंदू का स्वाभिमान जगा रहे हैं? मतलब ये कह रहे हैं कि इस देश के किसी हिंदू का स्वाभिमान जागा हुआ नहीं है। ये इस देश के हिंदू समाज को सोचने और समझने की जरूरत, इनको जवाब देने की जरूरत है। पूरे समाज को डिमोरलाइज कर रहे हैं। अरे इस देश का नाम ही हिंदुस्तान है, इससे बड़ा स्वाभिमान इस देश के हिंदू समाज को और क्या मिलना चाहिए? क्या मिला, क्या मिलेगा? इस देश का एक एक हिंदू स्वाभिमानी है। इस देश का एक एक हिंदू नहीं, सभी समाज के लोग, सभी धर्म के लोग स्वाभिमानी हैं। इस देश में जो भी लोग रहते हैं वो स्वाभिमानी हैं, चाहे वो किसी धर्म के लोग हों, उससे कोई मतलब नहीं है। इसलिए giriraj singh जी हों या ये लोग हों, ये लोग अगर ये कहना चाह रहे हैं कि स्वाभिमान को जगाने आए हैं, इसका मतलब कि आज 10 साल से इनकी सरकार है, इससे पहले भी इनकी सरकार रही है एनडीए की, स्वाभिमान मरा हुआ था। तो ये खुद 10 साल से मिनिस्टर हैं, तो मरे हुए स्वाभिमान के साथ मिनिस्टर थे, क्यों मिनिस्टर थे ये? तो ये लोग गंद फैलाने वाले हैं, ना हिंदू बनेगा ना मुसलमान बनेगा, जो इंसान की औलाद है वो इंसान बनेगा। इस देश में सभी भाई मिलजुल कर रहते हैं, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में हम भाई भाई। ये लोग नफरत फैलाते हैं, देश का लोग इनको कभी माफ नहीं करेगा। और ये लोग एक नंबर के, अ, नफरती चिंटू हैं, इनको भारत से कोई मोहब्बत नहीं है, क्योंकि ये तो पाकिस्तान से आए हुए लोग हैं ना, ये लोग मतलब माइग्रेट किए हुए लोग हैं। हमको बताए, अगर इसने माँ का दूध पिया है Pradeep Singh और giriraj singh, तुमने अगर माँ का दूध पिया है तो बताओ तुम्हारे खानदान में, तुम्हारे नस्ल में, तुम्हारे पार्टी में एक व्यक्ति हो जिसने आजादी की लड़ाई में यहाँ एक कुर्बानी दी हो, आजादी की लड़ाई में किसी ने फांसी पे चढ़ा करने का काम किया हो, आजादी की लड़ाई में एक घंटे के लिए जेल गया हो, लेकिन इस देश का तमाम हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई तमाम बड़े बड़े उलमाए दीन हमारे लाखों लाख लोगों ने इस देश की, की आज़ादी के लिए शहादत दी है, कुर्बानी दी है। तब तुम इतना लबड़ लबड़ बोल रहे हो। भले तुमको बोलने का तरीका नहीं है, भले तुमको ढंग नहीं है बोलने का, क्योंकि तुम्हारे अंदर नफरत कूट कूट के भरा हुआ है। जो आदमी बारह बजे दिन में सो के उठता हो और सुबह से उनके यहाँ जनता, जो हिंदू ही भाई हमारा जनता उनके यहाँ बैठा रहता है, क्या उसके स्वाभिमान को तुम मार रहे हो कि नहीं मार रहे हो? क्या उसके उससे तुम नफरत पैदा कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? तुम स्वाभिमान की बात करते हो। giriraj singh, अब प्रदीप सिंह, पहले तुम ये बताओ कि तुम इस देशवासियों के स्वाभिमान को हमेशा ठेस पहुंचाने का काम किया है। इस देश का एक व्यक्ति नहीं चाहेगा कि हमारे देश के लोगों में आपस में लड़ाई झगड़ा हो। कहीं मंदिर तो कहीं मस्जिद, कहीं जाके मस्जिद में सुअर फेंक देता है और कहीं मंदिर में इन्हीं का लोग सब, इन्हीं का संगठन का लोग सब कहीं मंदिर में जाके मांस फेंक देता है और नफरत फैलाता है। और जितने भी दंगे इस देश में हो रहे हैं या भागलपुर में जो मामला हुआ है, उसमें सबसे पहले giriraj singh को अरेस्ट करना चाहिए, इसको जेल भेजना चाहिए। नीतीश कुमार आरएसएस के एजेंट, बिहार में अगर आरएसएस को किसी ने जगह देने का काम किया है तो उसका काम नीतीश कुमार है। नीतीश कुमार ढोंगी सेकुलर है, जिसने बिहार के मोहब्बत को तार तार करने का काम किया है। आदरणीय लालू यादव हो या राबड़ी देवी हो, उनके जमाने में किसी की हिम्मत नहीं होती थी कि कहीं पर एक छोटा सा कैंप भी लगा ले, किसी की हिम्मत नहीं होती थी कि नफरत फैलाने एयरपोर्ट से बाहर आ जाए। लेकिन नीतीश कुमार ने इनको बढ़ावा देने का काम किया है, तो बिहार के लोग इनको कभी माफ नहीं करेंगे।
तो araria में रहना है तो हिंदू बन के रहना है।
araria में रहना है तो इंसान बन के रहना है, इस देश में रहना है तो इंसान बन के रहना है, शैतान बन के रहना है तो पाकिस्तान जाना होगा, जहां से, जहां से भारतीय जनता पार्टी को मोहब्बत है। ये लोग गिरिराज जी हों या ये लोग हों, पता है ना, जिन्ना जी गए थे वहां मजार पर चादर चढ़ाने के लिए, किनके गुरु थे? कोई गए थे? कोई मुसलमान जाके वहां चादर चढ़ाया है क्या? जिन्ना जी के यहां मजार पर कौन गए थे? गिरिराज जी बार बार पाकिस्तान। एक बात, लैला अपनी मजनू का नाम बार बार क्यों लेता है, या मजनू अपने लैला का नाम क्यों लेता है, लैला अपने मजनू का नाम क्यों लेती है? इसलिए कि उससे बेपनाह मोहब्बत है, जिससे मोहब्बत होती है उसका नाम बार बार लेता है। हम तो पाकिस्तान को अपने जूते के नोक पर रखते हैं, giriraj singh अपने दिल में रखते हैं, पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, इसलिए वो बार बार पाकिस्तान का नाम लेते हैं।
लेकिन giriraj singh के बारे में आपने कहा, लेकिन प्रदीप सिंह ने जो कहा उसका आप क्या कहेंगे? उन्होंने कहा कि रहना है तो भाई हिंदू बन के रहना है यहाँ पर।
मैंने कहा ना कि इस देश के तमाम लोगों में, तमाम लोगों के खून में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब है। सबका खून अगर आप निकाल के देखिए तो सबका खून लाल मिलेगा और सबके अंदर हिंदुस्तान मिलेगा। जब हिंदुस्तान है तो सब कुछ है।
तो साफ तौर पर rjd के MLC ने कहा है कि ये हिंदुस्तान है और हिंदुस्तान है तो सब कुछ है। कैमरा अभिषेक के साथ रुपेंद्र श्रीवास्तव, जी मीडिया, पटना।